हेलो गाइस तो पिछले साल बिग बिलियन डेज सेल में मैंने परचेस किया था iPhone 13। तो आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि आज के इस टाइम पे हम iPhone 13 परचेस करें, 14 परचेस करें या 15 परचेस करें, और बात करेंगे प्राइसिंग की और Flipkart big billion days sale और Amazon great Indian festival sale के बारे में बात करेंगे। और last year Flipkart big billion days sale में मैंने iPhone 13 परचेस किया था फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ में। सबसे पहले अगर हम बात करें iPhone 13 की, तो Amazon ने अपने ग्रेट इंडियन फेस्टिवल का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया है और उसमें iPhone 13 की जो प्राइस आ रही है ऑफर वगैरह लगा के वो आ रही है थ्री नाइन ट्रिपल नाइन, मतलब फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ में आपको iPhone 13 one twenty eight G B मिल सकता है। अगर हम बात करें इसकी रेगुलर प्राइस की तो वो सेल में आ सकती है लगभग फोर्टी टू थाउजेंड रुपीज़ से लेके फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ तक। iPhone 14 और iPhone 14 प्लस की best deal आपको मिलेगी Flipkart पे, क्योंकि Flipkart ने 14 और 14 प्लस का जो टीज़र है वो रिलीज़ कर दिया है। और iPhone 14 की जो रेगुलर प्राइस सेल में आने वाली है वो आने वाली है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़, क्योंकि पिछले साल भी iPhone 13 जो है वो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ में ही आया था। iPhone 15 की अगर बात करें तो iPhone 15 पे इस टाइम पे कोई भी सेल नहीं आने वाली, क्योंकि iPhone 15 रिसेंटली ही लॉन्च हुआ है और उसकी जो रेगुलर प्राइस रहने वाली है वो रहने वाली है एट्टी थाउजेंड। अगर थोड़ा बहुत डिस्काउंट मिल भी जाता है तो फाइव थाउजेंड के करीब हमें डिस्काउंट मिल सकता है iPhone 15 पे। बात करें डिज़ाइन बिल्ड क्वालिटी के बारे में तो iPhone 13 और 14 में हमें कोई भी मेजर डिफरेंसेस देखने को नहीं मिलते, वो देखने को मिलते हैं iPhone 15 में। और कर्व एजेस iPhone 15 में हमें मिल जाते हैं। iPhone 15 में हमें फ्रंट में डायनेमिक आइलैंड मिल जाता है और उसके साथ ही बैक में फ्रोस्टेड ग्लास भी मिल जाता है, जो कि iPhone 13 और 14 से काफ़ी ज़्यादा अलग है। और iPhone 13 और 14 में कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, सिर्फ जो iPhone 14 के लेंस है वो थोड़े बहुत बड़े हैं iPhone 13 के कंपैरिजन में। तो भाइयों अगर हम बात करें सबसे वैल्यू फॉर डील के बारे में तो वो है iPhone 13 पे, क्योंकि आज के इस कंडीशन में iPhone 13 काफ़ी ज़्यादा एक वैल्यू फॉर मनी डिवाइस है, क्योंकि हमें एक फाइव जी डिवाइस मिल जाता है फोर्टी थाउजेंड के करीब। अगर ये गाइज फोर्टी थाउजेंड के करीब आया ना तो भाई बहुत मतलब बहुत ही मस्त डिवाइस है फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ को जस्टिफाई करते हुए। जितना iPhone 14, 14 प्लस और 15 में लोगों को इंटरेस्ट नहीं, उतना ज़्यादा इंटरेस्ट लोगों को अभी iPhone 13 परचेस करने में है, क्योंकि एक value for device 5G device हमें मिल जाता है। और iPhone 15 में हमें टाइप सी पोर्ट मिलने के कारण काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ होती है कि काफ़ी ज़्यादा हमारी जो एसेसरीज होती है वो आसानी से कनेक्ट हो जाती है, डाटा ट्रांसफ़र में हमें आसानी हो जाती है टाइप सी की वजह से। अगर आपकी प्रायोरिटी है कि आप iPhone लेने के बाद उससे गेमिंग करेंगे और हार्ड कोर यूज़र हो तो आप डेफिनेटली iPhone 14 की तरफ जा सकते हो, क्योंकि iPhone 14 में हमें iPhone 13 से थोड़े बहुत ज़्यादा मल्टीटास्किंग जैसे फीचर्स मिल जाते हैं और काफ़ी अच्छा iPhone 14 वर्क करता है। और सेल में अगर iPhone 13 और 14 के प्राइस में लगभग फाइव टू सिक्स थाउजेंड का अगर गैप हो तो आपको डेफिनेटली iPhone 14 की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि iPhone 14 में आपको iPhone 13 से थोड़ी बहुत क्या थोड़ी बहुत इम्प्रूवमेंट तो मिल ही जाएगी भाई। तो इसलिए आपको अगर प्राइस में, सेल के प्राइस में तीन चार पाँच हज़ार रुपये तक अगर डिफरेंस हो तो आपको डेफिनेटली iPhone 14 ही परचेस करना है। और अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हो तो आपके लिए iPhone 13 भी इनफ है भाई, बहुत इनफ है और काफ़ी अच्छा डिवाइस है। iPhone 13 और 14 के फ़ोटोज़ के बारे में तो iPhone 13 और 14 में हम बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं देख पाएंगे, क्योंकि iPhone 13 और 14 की जो फ़ोटोज़ है वो लगभग सेम ही आते हैं। और iPhone 13, 14, 15 के बैटरी लाइफ की अगर बात करें तो इन तीनों फ़ोन में हमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं देखने को मिलता, लगभग तीनों फ़ोन सेम ही वर्क करते हैं। अगर आपको iPhone 14 में ज़्यादा बैटरी लाइफ चाहिए, ज़्यादा स्क्रीन बड़ी चाहिए और थोड़े बहुत अपग्रेड चाहिए तो आप डेफिनेटली iPhone 14 प्लस की तरफ जा सकते हो, क्योंकि iPhone 14 plus Flipkart big billion days sale में आपको मिल सकता है सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ तक और iPhone 14 आपको मिल सकता है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ तक। अगर हम बात करें कंक्लूजन की तो आज के इस टाइम पे अगर आपका बजट कम है, मतलब आप फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ या फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक कोई भी iPhone पे स्पेंड करना चाहते हो और आपको एक कम बजट वाला डिवाइस चाहिए तो आप डेफिनेटली iPhone 13 की तरफ जा सकते हो। और प्राइस को जस्टिफाई करते हुए iPhone 13 एक best deal है आज के इस टाइम पे और आज के इस प्राइस पॉइंट पे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ के अंदर iPhone 13 एक best deal है भाई। और iPhone 13 और 14 में अगर फाइव थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस हो तो आप डेफिनेटली iPhone 14 परचेस करिए, क्योंकि iPhone 14 में हमें iPhone 13 से थोड़े बहुत मल्टीटास्किंग ज़्यादा मिल जाती है और अपडेट थोड़े ज़्यादा मिलेंगे। अगर हम बात करें भाई iPhone 15 की तो आज के इस प्राइस पॉइंट पे और एट्टी थाउजेंड रुपीज़ में iPhone 15 आपको नहीं लेना है, बल्कि सेल में ही लेना है, क्योंकि iPhone 15 इतना ज़्यादा भी वैल्यू फॉर मनी नहीं है जो कि आप उस पर एट्टी थाउजेंड रुपीज़ स्पेंड कर सको। भाइयों यही थी वीडियो, तो आप डेफिनेटली कमेंट कीजिए कि आप कौन सा iPhone परचेज करना प्लान कर रहे हैं। तो भाई वो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम। SUBSCRIBE to my channel PrathameshAdmane. Thank you.